गर्ण पंचायत गेरू खदान स्थेतू उचित मुल्य की दुकान में हेरा फेरी का मामला प्रकाश में आया है आपको बता दे कि गुरू खदान सहित आसपास के लगबग छे गाउं के 452 राशन कारधार्कियों को इसी उचित मुल्य की दुकान से राशन मिलता है सभी जरूतमन उचित मुल्य की दुकान के कारे प्रणाली और राशन वित्रण में हेरा फेरी सहित अन्य गडबडी से लगातार परेशान होकर अपने जीला पंचायत शेतर की सदस्य मम्ता राजेश पाल को लिखित रूप से अवगत करा चुके हैं उनके मार्क दर्शन में इस मामले की लिखित शिकायत SDM डॉक्टर डिपित वर्मा को करते हुए जीला कलेक्टर को इसकी प्रतिलिपी दे गई थी जिस पर फूड इंस्पेक्टर गरीमा शोरी जाच करने गेरखु दान स्थित उचित मुले की दुकान पर पहुची यहाँ पर शिकायत करताओं को बुलाया गया यहाँ ग्रामिनो ने बताया कि राशन बरतने में अनिमिताएं बरती जा रही है गरामिनो एवं स्थित मुले की दुकान को संचालित किया जाता था जिसके बाद स्थित के अध्यक्ष बिमला बाई जोकी सेल्स की मा है 2007 के बाद स्थित मुले की दुकान को नहीं चलाओगे इस परकार सबसे पहले मा बेटे ने स्थित मुले की दुकान पर तोलाई के काम में लगा दिया वर्तमान में करोना काल के चलते सभी इतगराईयों को शासन द्वारा 55 किलो अतिरिक्त चावल मिलना था प्रन्तु किसी भी इतगराईयों को ये चावल सेल्स मेल द्वारा नहीं दिया कया यहां यह भी बता दे कि लगबग 11 बजे से जास में पहुँची फूड इंस्पेक्टर गरीमा शोरी एवं जीला पंचाय सदसे ममता पाल वो ग्राम वासी लगबग एक बजी तक सेल्स मेन तिलो की आदव का इंतजार करते रहे प्रन्तु तिलो की आदव मोके पर उपसित नहीं हुए अब इस पूरे मामले पर देखना ये हुगा कि गरीब हित ग्राहियों को कब तक न्याय मिलता है और उनके हक की राशन जो क्वंटनों के भाव आज तक कटोती किया गया है उस पर शासन किस परकार भरपाई करता है राइपोर से स्टेट हैड पिरनेगरवाल की रिपोर्ट स्टेट हैं मेंटार मेंटननी मेंटना जता है में बता हमसे ही पर में आते आते त 확 आधी तया महों नहीं दे रहां यह स국ह को मैं में जा यह रीकर वांग है थेसी जान फुहां जा आप करोुक पल रोकाबी दाख में डहां के करके कि रोड के डिये डाल आप मेंडे एक प्लेन किले जार्खर अ कहले में अरिस छी है असरी पकला अर पर पारेशलो अजिसे लिड़ाे पानी के लिए बैल अीकन को क्लिक रहे हमारी चैनल को लाइख, शेयर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल